जय नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप? मैं अनुज एक बार फिर से आप सभी के साथ आप सभी का स्वागत करता हूं, वेलकम करता हूं R W A defence family में। मेरे प्यारे साथियों, एक बेहतरीन शो हमारा जो आप सभी लोग उसको बहुत प्यार करते हैं, जिसका नाम है अंग्रेजी मंथन, उसका जो आज का क्लास नंबर है वो है हैशटैग एट। और आज के दिन यानी कि रविवार सुबह साढ़े सात बजे हम लोग कवर करते हैं अपना रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का सेक्शन, जो हमारे English को बहुत मजबूत बनाता है। और धीरे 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 हम अपनी story को आगे बढ़ाते हुए चल रहे हैं। आपके इस रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के सेक्शन को मजबूत करने के लिए मैंने एक बहुत ही बढ़िया तरीके से आपको चीजों को पढ़ाना शुरू किया है। कहानी से आप अंग्रेजी को सीखेंगे, क्योंकि बच्चों कहानी में आप लोग इंटरेस्ट लेते हैं, इसमें आपको एनिमेशन देखने को मिलते हैं जिसको देख करके आपको मजा आता है और बातों ही बातों में आप बहुत सारे वर्ड्स को, बहुत सारे ट्रांसलेशन को सीखते हैं। धीरे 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 करके हम लोग अपने लेवल को आगे बढ़ाते हुए चलेंगे और आप अपने English को मजबूत करते हुए चलेंगे। ध्यान रखिएगा, एक भी सिंगल सेशन आपको अंग्रेजी मंथन का छोड़ना नहीं है। इसके पुराने वीडियो लेक्चर कहां मिलेंगे वो मैं आपको क्लास के बाद में बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का प्यारा सा सेशन। देखिए क्या है आज की कहानी, इन पिक्चर देख करके आप लोग गेस करिएगा कि आज की कहानी में क्या होने वाला है। तो चलिए मैं आपको बताता हूं आज की कहानी क्या है। आज की जो कहानी है वो इस नीलम नाम की लड़की की है, है ना, जो एक सफल बिजनेसमैन है जिसने बहुत अच्छा तरीके से अपना बिजनेस को, अपने व्यापार को बढ़ाया है। और पूरी कहानी में आज नीलम के नैन्सी के बारे में, नैन्सी, हाँ नैन्सी के बारे में आज बात होने वाली। तो चलिए शुरू करते हैं। और हमेशा की तरह मैं आपको शुरुआत में हर पैसेज पर थोड़ा सा समय देता हूं ताकि आप लोग खुद से पहले पढ़ें और कोशिश कीजिए हर एक शब्द का अर्थ जानने की कि क्या हमें कितना आता है, फिर मैं आपको एलेबरेट करूंगा। तो 30 सेकंड आपके शुरू होते हैं अब। अच्छे से पढ़िए और समझिए क्या कह रही है आपकी story आज की। चलिए बताइए, पढ़िए इसको अच्छे से बेटा, फटाफट, कम ऑन। जैसा भी आ रहा है, जितना भी आ रहा है, कोशिश कीजिए खुद से ट्रांसलेट करने की। चलिए अब मैं आपकी हेल्प करता हूं मेरे दोस्त। यहां पर कहानी है नैन्सी को लेकर के। एक नैन्सी नाम की लड़की है जो एक सफल व्यापारी है, उसके बारे में हम लोग पूरी story को जानते हैं। चलिए पढ़ते हैं। तो देखिए बच्चों, मेरे प्यारे दोस्त क्या कह रहा है, कह रहा है द वुमेन।
The women was a very successful business women, क्योंकि यहाँ पर जो सफल व्यापारी है वो महिला है, इसलिए बिजनेस वुमेन का यूज यहाँ पर किया गया है। तो वो कह रहा है कि द वुमेन वॉज अ महिला, वुमेन का मतलब महिला, was a very successful, successful का मतलब क्या होता है प्यारे बच्चों आपका सफल। जो वुमेन है वो बहुत सफल व्यापारी है। बिजनेस वुमेन का मतलब क्या हो गया प्यारे बच्चों, व्यापारी। अगर मैन होता तो हम लोग बात करते आपके बिजनेसमैन के बारे में। अब क्योंकि वो महिला व्यापारी है इसलिए हम लोग बात कर रहे हैं बिजनेस वुमेन के बारे में। तो पहली लाइन हमारी क्या कहती है कि महिला, जिसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे, <clears throat> वह एक सफल व्यापारी थी। आगे बढ़ते हैं। हर नेम वॉज नैन्सी, उसका नाम क्या था, नैन्सी था। अब बच्चों यहाँ आप देख पा रहे हो हर आ रहा है। अब ये जो हर होता है, जैसे अगर मैं बात करूँ आपसे ही की, तो ही का जो पोजीशन होता है वो क्या होता है, हिज होता है। शी का जो पोजीशन होता है, पॉजेसिव एडजेक्टिव, वो क्या होता है प्यारे बच्चे आपका, हर होता है। तो ध्यान रखिएगा जो पॉजेसिव एडजेक्टिव होता है उसके बाद आप नाउन का यूज करते हैं। तो अब जैसे हमने यहाँ पर यूज किया है हर नेम, तो इसका मतलब हो गया उसका नाम। क्या हो गया, ये सारे बातें आपको लिखनी है, है ना। हर एक पॉइंट जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है मैं बताता हूं चल रहा हूं, बहुत कुछ सीखेंगे आप इससे। उसका नाम, हर नेम का मतलब उसका नाम। हर नेम वॉज नैन्सी, उसका नाम क्या था, था, उसका नाम क्या था, नैन्सी था। She had been thinking about business since childhood. अब देखो, अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो हैड बीन के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी आया है, यानी कि सेंटेंस आपका किसमें रिप्रेजेंट कर रहा है, पास्ट परफेक्ट कंटीन्यूअस में, है ना। और यहाँ पर आ रहा है आपका सिंस। अब मैंने आपको बता रखा था, अगर आपने अंग्रेजी मंथन का जो एक सेशन है जिसमें मैंने आपको सिंस और फॉर का डिफरेंस दिखाया है, वो आप जाकर के जरूर देखना। वहाँ पर मैंने आपको बहुत अच्छे तरीके से बताया है कि सिंस कहाँ यूज होता है, फॉर कहाँ होता है। फिलहाल के लिए आपको मैं छोटी सी बात समझा देता हूं बच्चों। जो भी आपकी स्टेजेस ऑफ लाइफ होती है, जैसे चाइल्डहुड हो गया आपका, एडोलेसेंस हो गया, यानी कि आपकी युवावस्था, किशोर अवस्था, उसके लिए आप हमेशा किसका यूज करते हैं मेरे प्यारे भाई, सिंस का। यानी कि जिंदगी की, आपकी जिंदगी की जो भी स्टेजेस होती हैं, बचपन हो गया, बुढ़ापा हो गया, है ना, उसके साथ हम लोग किसका यूज करते हैं, सिंस का यूज करते हैं। बेसिकली सिंस का यूज हम लोग करते हैं पॉइंट ऑफ टाइम के लिए। किसी पॉइंट पर जब भी कोई भी काम होता है उस पॉइंट के लिए, उस पर्टिकुलर टाइम के लिए हम लोग यूज करते हैं सिंस का। और फॉर का यूज हम कहां करते हैं, ड्यूरेशन ऑफ टाइम के लिए। इस बात के लिए पूरे 20 मिनट का लेक्चर आपको दिया गया है अंग्रेजी मंथन का, वो मैं आपको अभी दिखाऊँगा, तो ठीक है। सिंस है चाइल्ड, इसका मतलब क्या हुआ कि वह बचपन से ही, चाइल्डहुड का मतलब बचपन, वह बचपन से ही क्या कर रही थी, बिजनेस के बारे में सोच रही थी, व्यापार करने के बारे में सोच रही थी।
हर मदर, अब देखो फिर से, her mother was a successful business woman, उसकी माता एक सफल व्यापारी थी, तभी तो वो बचपन से बिजनेस के बारे में सोच रही थी, क्या ना, क्योंकि मम्मी उसकी एक सफल व्यापारी थी। ओके, हु, अब ये हु क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन है, जो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, इस महिला को कर रहा है। Who never let any problem come in her business. यहां पर क्या बात है, महिला के बारे, महिला की माता के बारे में बात की गई है कि कह रहा है उसकी माता एक सफल व्यापारी थी जो never let any problem come in her business, जो अपने व्यापार में किसी भी समस्या, किसी भी प्रकार की समस्या को नहीं आने देती, है ना। Who never let any problem, any problem come in her business, जो व्यापार में किसी भी समस्या को नहीं आने देती थी, ये उसने यहां पर बात कही है। दैट इज वाई, इसका मतलब क्या होता है, दैट इज वाई का मतलब इसलिए, इसलिए नैन्सी डेवलप द हैबिट ऑफ, कि कौन, हैबिट ऑफ आदत, कौन सी आदत, डूइंग बिजनेस, डूइंग बिजनेस, व्यापार करने की, व्यापार करने की, व्यापार करने की। कब से, देखो फिर से आ गया बचपन से। इसलिए नैन्सी के अंदर ये आदत बचपन से ही थी। कौन सी आदत थी, व्यापार करने। इसलिए नैन्सी के अंदर व्यापार करने की आदत बचपन से ही बन गई थी, डेवलप हो गई थी, आ गई थी, पड़ गई थी, बन गई थी। पहला पैसेज आपको क्लियर हुआ, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं मेरे दोस्त। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, कोई भी पॉइंट हो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो उसको नोट कर लीजिएगा। देखिए हर चीज को आप जब अपनी कॉपी में लिखेंगे, नोट करेंगे, अच्छा रहेगा मेरे दोस्त। हर चीज के लिए आप परेशान मत हुआ करो, सर इसका PDF दे दो, इसका ये दे दो। बाबू लिख लिख कर आदत डालोगे ना तो हर चीज आपके लिए बहुत काम आएगी। और English को समझने का प्रयास करें। जैसे अब आपके सामने पैसेज आ गया, मैंने आपको बताया, मेरी वीडियो का आप दोबारा भी देख सकते हैं सर ने क्या बताया। ये रीडिंग की जो हैबिट आपकी है, ये जिस दिन पड़ गई उस दिन आपको पैसेज में, पीक्यूआरएस में कभी कोई दिक्कत नहीं होगी। और ये धीरे धीरे आएगा बेटा, एकदम नहीं आएगा, धीरे धीरे आप लोग काम करना शुरू करो, बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। चलिए नेक्स्ट पैसेज आपके सामने है, इसको पढ़िए फटाफट से, कम ऑन।
अब देखिए मेरे प्यारे दोस्त, अगर आप ध्यान से देखें तो क्या कह रहा है कि नीलम जो है ना, उसने अपनी माता से बचपन में ही व्यापार के बारे में बहुत कुछ सीखा था, है ना। किसने? इस नीलम ने। अब देखिए जरा ध्यान से पढ़ते हैं क्या कह रहा है आपसे कि बार बार नीलम नाम निकल रहा है, है ना, नीलम ये नैन्सी है, क्योंकि ज्यादातर क्वेश्चंस में नीलम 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 ही रहता है, इसलिए बार बार नीलम नाम निकल रहा है। कोई बात नहीं, नीलम हो या नैन्सी हो कोई दिक्कत नहीं, हमें तो नाम से मतलब है। Nancy, Nancy had learn a lot from her mother. Nancy ने हैड लर्न, अब बच्चों देखो ये अगर आप देखेंगे तो subject plus had plus verb की थर्ड फॉर्म, अगर ये स्ट्रक्चर है प्लस आपका ऑब्जेक्ट, तो ये कौन सा स्ट्रक्चर होता है हेड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म? ये होता है आपका पास्ट परफेक्ट, पास्ट परफेक्ट। तो नीलम ने अपनी माता से बहुत कुछ सीखा था, है ना। नीन, आ, फिर Neelam, Nancy had learn a lot from her mother, Nancy ने अपनी माता से बहुत कुछ सीखा था। She worked very hard to achieve success in her business. She worked very hard to achieve success in her business. उसने बहुत कठिन परिश्रम किया। She worked very hard. अब वर्क वेरी हार्ड का मतलब क्या होता है? कठिन परिश्रम। टू अचीव, पाने के लिए। टू अचीव का मतलब पाने के लिए। क्या पाने के लिए? सफलता पाने के लिए। कहां पर? अपने बिजनेस में। तो नीलम ने बहुत कठिन परिश्रम किया अपने व्यापार में सफलता पाने के लिए। नीलम ने बहुत कठिन परिश्रम किया व्यापार में सफलता पाने के लिए। वन डे, एक दिन, अच्छा एक लाइन छूट गई। She brought new idea to her business that made her stand out from other. अब देखो ब्रॉट का मतलब लाना, ये ब्रिंग की सेकंड फॉर्म है, ब्रिंग ब्रॉट ब्रॉट, तो ये ब्रिंग की आपकी सेकंड फॉर्म है ब्रॉट, इसका मतलब क्या होता है? लाना, है ना। तो शी ब्रॉट, वह लाई नए आइडिया टू हर बिजनेस, अपने व्यापार में, that made her stand out. Stand out का मतलब अलग, फ्रॉम अदर्स। इस बात का क्या मतलब हुआ? वह अपने व्यापार में नए विचार लाई, नए आइडियाज लाई। दैट नए विचार, यानी कि हम नए विचार के बारे में बात कर रहे हैं, जिन विचारों ने, हम दैट किसके लिए आ रहा है? आइडियाज के लिए आ रहा है, किसके? अपने बिजनेस में। वह नए आइडियाज लाई अपने व्यापार में, that made her stand out from other, जिसने उसको दूसरों से अलग बनाया। मेड स्टैंड आउट, अलग बनाया। स्टैंड आउट का मतलब अलग, अलग दिखना, ये आप कह सकते हो जिससे वह औरों से अलग दिखी, ठीक है ना। तो स्टैंड आउट का मतलब अलग दिखना, उसने ऐसा काम किया कि दूसरों से अलग जो है दिख रही है। जैसे हम लोग अंग्रेजी मंथन लेकर के आ रहे हैं, सीरीज लेकर के आ रहे हैं, आपको छोटे छोटे वीडियोस में बहुत कुछ सिखा रहे हैं, तो हमारा जो सेशन है वो बिल्कुल स्टैंड आउट है फ्रॉम अदर सेशंस, ठीक है, ऐसे समझ सकते हैं। One day Nancy had a new idea, एक दिन नैन्सी को नया आइडिया आया, नया आइडिया आया, नया विचार आया। शी थॉट, उसने सोचा, थिंक की सेकंड फॉर्म, Of going to a local village. एक लोकल विलेज का मतलब है स्थानीय गाँव। उसने सोचा एक स्थानीय गाँव में जाने के लिए, वेयर ऑल द वुमेन, जहाँ पर सारी, अब देखो एक चीज बताऊँ, ऑल और बोथ, इसके बाद आर्टिकल दा का यूज होता है, ये चीज आप लोग याद रख लेना। ऑल और बोथ के बाद आर्टिकल दा का यूज होता है, ठीक है। देखो और सेम और होल से पहले दा का यूज करते हैं, तो ऑल के बाद दा आ रहा है, ये चीज याद रखिएगा, आपको हर जगह मिलेगी। ऑल द विमेन, वुमेन का प्लूरल विमेन, ऑल द जहाँ पर all the women could come together, जहाँ पर सारी महिलाएँ एक साथ आ सकती थी, एंड बाय और खरीद सकती थी। ये चीपेस्ट क्या है बेटा, ये चीप की आपकी देखो चीप होती है हमारी पॉजिटिव डिग्री, चीपर होती है हमारी कंपैरेटिव डिग्री, और चीपेस्ट होती है हमारी सुपरलेटिव डिग्री। ये हमारी सुपरलेटिव डिग्री है और सुपरलेटिव डिग्री से पहले हमेशा आर्टिकल दा का यूज किया जाता है। And buy the cheapest and the best quality goods. अब देखो बेस्ट भी यहाँ पर है, अब यहाँ आर्टिकल यहाँ पर आ गया तो यहाँ लगाने की जरूरत नहीं है। गुड, बेटर और बेस्ट, ये भी सुपरलेटिव डिग्री है। और best quality good, goods, goods का मतलब होता है प्यारे बच्चों सामान। उसने ये कहा कि उसको एक आइडिया है, उसने सोचा कि एक स्थानीय गाँव में जाए, नजदीक के गाँव में जाए, जहाँ पर सारी महिलाएँ इकट्ठी हो सकती हैं और खरीद सकती हैं सबसे सस्ता और सबसे बेहतर सामान, right. This idea stuck, stuck मतलब जम गया, जम गया। यह जो विचार था, ये जो आइडिया था, वो जम गया था नैन्सी के दिमाग। सभी को बात समझ में आ रही है मेरे दोस्त? सभी को बात समझ में आ रही है? ठीक है प्यारे बच्चों, ये जो वीडियो लेक्चर होता है वो रिकॉर्डेड होता है, इसलिए आप सारे बच्चे कमेंट अगर कर रहे हैं तो पढ़ने वाले कमेंट करिए, एक दूसरे से बात मत करिए, ठीक है। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जब आप, मतलब हर बार मैं देखता हूं कि कुछ दो चार बच्चे इस क्लास को बहुत डिस्टर्ब करते हैं। भाई आप लोग ये देखा करें कि जब टीचर की क्लास लाइव हो रही है तो मैं उस समय पर इस क्लास को देख रहा होता हूं। ये क्लास रिकॉर्डेड करने का माध्यम क्या था, क्यों मैंने ऐसा सोचा, ताकि आपका समय बचे, क्योंकि ये बहुत सीरियस टॉपिक है, इसमें बहुत फोकस करना पड़ता है मुझे भी, हर एक शब्द का ट्रांसलेशन करना पड़ता है, हर एक वर्ब देखनी पड़ती है, तो और कम समय में, क्योंकि अगर मैं लाइव लूँगा यही आपका वीडियो 40 मिनट का चला जाए, क्योंकि आपके रिप्लाई करने पड़े इनके बाद बाद बच्चे क्या कह रहे हैं क्या नहीं कह रहे। तो ये प्योर, जिसे कहते हैं ना प्योर, शुद्ध एकदम आपका लेक्चर है, जिसमें किसी भी तरह की कोई वार्तालाप नहीं है, कोई डिस्टर्बेंस नहीं है। इसलिए मैं भी उम्मीद करता हूँ कि आप सारे बच्चे पढ़ने वाले बने। जब आपके लिए टीचर इतनी मेहनत कर रहा है तो आप भी कमेंट बॉक्स में कोई भी चैट ना करें, सिर्फ चुपचाप से पढ़ें और यस और नो कह, कहते रहे, yes sir, yes sir, okay sir, clear sir, जिससे जब मैं इस चैट को देख रहा हूँ तो समझ में आ जाए कि हाँ भाई आप सारे बच्चे इस चैट को देख रहे हैं। और क्लास के बाद ऑफलाइन कमेंट जरूर किया करो, ये बताने के लिए आपको सेक्शन, आज का सेशन कैसा लगा, ये इसके बारे में आप लोग जरूर बताया करें। और सारे बच्चे अभी भाई ने बोला तो करने का, इस वीडियो पर भी कम से कम 1500 लाइक होने चाहिए, ऐसा मेरा आपसे उम्मीद करता हूँ। देखो बच्चों सपोर्ट किया करो, वरना चीजें आगे बढ़ाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो सेशन को सारे बच्चे लाइक जरूर कर दीजिए अभी। अब हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं।
अब देखिए आगे आपके सामने पढ़िए इसको अच्छे से क्या कह रहा है। तीस सेकंड आपके पास, डन। चलो बेटा आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं, Nancy went to the village and organise her plan. वह गाँव गई और अपने प्लान का, ऑर्गेनाइज का मतलब था आयोजन, आयोजन करना, है ना, उसने अपने प्लान का आयोजन किया। She told all the women that she would provide them with the cheapest and best quality good, है ना, that they could ever buy. उसने महिलाओं को बताया कि that she would, वह, अब देखो वुड आ गया है ना, विल की सेकंड फॉर्म वुड, तो ये क्या कह रहा है कि वह प्लान, वह गाँव गई, उसने महिलाओं से बताया, क्योंकि पास्ट में चल रहा है ना तो इसलिए पास्ट की फॉर्म को लेकर के चलेंगे। उसने महिलाओं को बताया she would provide, she would provide them with the cheapest. उसने बताया कि वह आ, उनको क्या करेगी, सबसे सस्ते और सबसे अच्छे क्वालिटी के सामान प्रोवाइड कराएगी जिसको वो खरीद सके, है ना, कुड एवर बाय, जिसको वो खरीद सके। The women in the village accepted Nancy's plan very well. जो महिलाएँ थी उन्होंने नैन्सी के प्लान को बहुत अच्छे से, बहुत बढ़िया मन से स्वीकार किया। They were happy that they could now buy goods within their budget. अब कौन खुश थी? महिलाएँ। ये देख किसके लिए आए? महिलाओं के लिए। दे वर बाय, अब वह खरीद सकती थी क्या? दैट दे कुड, दोबारा से पढ़ता हूं, they were happy that they could now buy goods within their budget. वे खुश थी क्योंकि वह अपने बजट के अंदर अब सामान को खरीद सकती थी। क्योंकि नैन्सी का ये प्लान था कि भाई मैं सस्ता और बढ़िया सामान गाँव वालों को प्रोवाइड कराऊं, औरतों को प्रोवाइड कराऊं, जो उसने उसका ऑर्गेनाइज करा, वहाँ पर जाकर बताया, तो महिलाएँ बहुत खुश थी क्योंकि वो सोच, इस बात को सोच रही थी कि वह बेहतरीन सामान खरीद सकती हैं कम दाम पर।
Nancy use new energy in her business and made her plan successful. Nancy ने अपनी नई ऊर्जा, मतलब युवा जो हम यंग होते हैं ना, उसके बारे में बात कर रहे हैं। नैन्सी ने अपनी नई ऊर्जा का जो इस्तेमाल है वो अपने व्यापार में किया और अपने प्लान को सक्सेसफुल बनाया। मेड मतलब बनाया, राइट। नेक्स्ट, अब देखिए ये है आपके सामने लास्ट पैसेज, इसको पढ़िए अच्छे से। देखो बेटा, फिर जब भाई आदमी जब सफल बन जाता है तो उसको जगह जगह बुलाया जाता है, उससे पूछा जाता है कि आपने क्या ऐसा किया जिससे आप सफल हुए। तो ऐसा सही कुछ हुआ फिर बाद में, है ना। नैन्सी ग्रेजुअली, ग्रेजुअली का मतलब होता है प्यारे बच्चों धीरे धीरे, है ना। जैसे मैं आपसे कहता हूं कि धीरे धीरे English को बेहतर करना मतलब धीरे धीरे। ऐसा नहीं आपने आज सेशन देखा कल नहीं देखा फिर परसों नहीं देखा, आपको ये कंटिन्यूटी मेंटेन करनी है, आपको लगातार पढ़ते रहना है। आज क्या है चलो आज हम पढ़ते हैं, कल क्या है हम लोग पढ़ते हैं, तो इससे आप लोग धीरे धीरे अपने आप को बहुत बेहतर बना लोगे। तो gradually Nancy business kept growing, धीरे धीरे क्या है नैन्सी का व्यापार बढ़ता गया। She continued to bring new ideas to expand her business even further. अब देखो बेटा यहां पर आया further, मैंने आपको इसलिए तो मैं कहता हूं बहुत शानदार टॉपिक आपके लिए मैंने बनाए हैं। further और farther के बीच में डिफरेंस मैंने आपको बताया था आपके अंग्रेजी मंथन की क्लास में, पहली क्लास थी जहां पर further का यूज हम लोग करते हैं अधिक के सेंस में, है ना, और अधिक के, इसका भी सेंस हम लोग अधिक के सेंस में करते हैं, मगर farther बताता है आपको फिजिकल डिस्टेंस। ये किसको बताता है, जो दूरी होती है, जबकि जो further होता है वो आपको फिजिकल डिस्टेंस नहीं बताता, वो आपको एक एक्सटेंट बताता है, है ना, एडिशन बताता है। तो यही उसने बात बोली है कि।
ठीक है। She continue to bring new ideas, वह नए आइडियाज लाती रही अपने बिजनेस को और आगे बढ़ाने के लिए, और आगे बढ़ाने। Her business grew so much that she would hear, so that इतना की, इतना की, है ना, कंजंक्शन है सो के साथ दैट, क्या यूज आ रहा है इसका? उसका बिजनेस ग्रो की सेकंड फॉर्म, ग्रो की सेकंड फॉर्म क्या है? ग्रू। उसका व्यापार इतना बढ़ गया कि she would hear about her business, hear about her success even outside of her village. उसका व्यापार इतना बढ़ गया कि वह अपनी सफलता की खबर बाहर से सुनने लगी। मतलब इतनी फेमस हो गई वो, उसके बाहर से जो है उसकी सफलता की खबरें आने लगी उसके पास तक। One day Nancy gave a speech at school. एक दिन नैन्सी ने एक स्कूल में भाषण दिया। गिव की सेकंड फॉर्म यहां पर है बेटा, दिया, सारा पास में चल रहा है। शी टोल्ड द चिल्ड्रन, उसने बच्चों से बोला। देखो यहां पर एक वर्ड आया चिल्ड्रन। मेरे प्यारे भाई अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन आता है चिल्ड्रन का चिल्ड्रंस कर देते हैं, जो कि गलत होता है। चाइल्ड का जो प्लूरल होता है वो होता है चिल्ड्रन, है ना, और ये प्लूरल फॉर्म होती है, इसमें कभी भी आप एस सी एस नहीं जोड़ते, ठीक है, ये याद रखना है आपको। The children that that hard work and using new idea, hard work मतलब कठिन परिश्रम और नए आइडियाज को इस्तेमाल करना एसेंशियल है सफल बनने के लिए, ठीक है। नैन्सी ने स्कूल में जाके बताया, बच्चों को बताया कि कठिन परिश्रम और नए आइडियाज का यूज करना एसेंशियल है सफल बनने के लिए। She also explain to the children that the importance of friendship is also significant. उसने बताया कि दोस्ती भी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। सिग्निफिकेंट का मतलब होता है महत्वपूर्ण, जो चीज वैल्यू रखती है, जो चीज बहुत ज्यादा महत्व रखती है, महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है। सभी को बात समझ में आ रही है? तो मेरे दोस्त ये आपका आज का अंग्रेजी मंथन हैशटैग 8 कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूं कि आपको ये सेशन बहुत अच्छा लगा होगा। आप लोगों से बस एक छोटी सी डिमांड है इस बहुत सारी मेहनत के लिए कि बेटा एक तो आप सारे बच्चे लाइक जरूर कर दीजिएगा, और क्लास के बाद जब ये क्लास ओवर हो गई है, अब तो क्लास जब ओवर हो जाएगी, एंड हो जाएगी, तो एक ऑफलाइन कमेंट करके जरूर बताना कि आपको अंग्रेजी मंथन हैशटैग 8 कैसा लग रहा है और आपके अंदर 1 से लेकर 8 तक कितने इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहे हैं। और अब आपको बता देता हूं कि आपको अदर क्लासेस यही वाली वो कहां मिलेंगी, कैसे मिलेंगी। जैसे मेरे दोस्त आप सारे बच्चे ये हमारे आर डब्ल्यू डिफेंस परिवार पर आ गए, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। ये जो वीडियो वाला सेक्शन होता है, शॉर्ट लाइव वीडियो, ये जो हमारा वीडियो वाला सेक्शन होता है, इसमें हमारे अंग्रेजी मंथन आते हैं। जैसे देखो आप, लास्ट हमारा 6 है, 7 आपका ये कल हो चुका है, और इसमें नाउन आइडेंटिफाई करने बताया, ये भी बहुत अच्छा टॉपिक है। और इसके बाद आपका हैशटैग 8 आएगा। बाकी आप ज्ञान गंगा सीरीज को भी कर सकते हैं, ये साइंस वगैरह के लिए आपके लिए अच्छे अच्छे टॉपिक्स यहाँ पर हैं। अब आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो जो बच्चे प्लेलिस्ट के लिए कह रहे हैं सर बाकी क्लासेस हमें कहाँ मिलेंगी, तो आप देखेंगे ये यहाँ पर आपको मिल जाएगी पूरी प्लेलिस्ट। इस पर आप क्लिक करोगे तो सारा का सारा है ना हैशटैग 1 2 3 4 आपको ये सारा का सारा यहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है बच्चे, ये चीज आपको याद रखनी है। तो इस तरीके से आप इस सीरीज को कवर कर सकते हैं। ये आपका कब कब आता है ये भी आपको बता देता हूं।
अंग्रेजी मंथन हैशटैग जो है आपका वो हैशटैग सेवन और हैशटैग एट, ये आपका कल हुआ था आपका साढ़े सात बजे शनिवार को, और हैशटैग एट आपका अभी चल रहा है रविवार को सुबह साढ़े सात बजे। तो शनिवार और रविवार डेली, ये इस दिन grammar, इस दिन रीडिंग, और डेली सुबह आप डेली सुबह सात बजे मुझसे वोकैब मंथन में जुड़ सकते हैं अपनी वोकैब को अच्छा बनाने के लिए। ठीक है गाइस, तो thank you so much, love you all. Video को लाइक करके जरूर बताना कि सेशन कैसा लगा। जय हिंद, जय भारत।